यह BPL की 3 channel machine है, ECG की जो की बहुत अच्छी quality की होती है, जो होस्पिटल में usually हम लोग यूज़ काते हैं, बाकि इसके लिए single channel भी आपकी machine आती है, बट वो बहुत अच्छी नहीं मानी आती है, 3 channel में आपको ECG read करने में आसानी होती है, क्योंकि जो books में भी हम लोग ECG पढ़ आपको पूरा उसको leads fix करने के बाद में आपको पुछ करेंगे, machine on हो जाएगी और on करने के बाद में आपको प्रिंट वाला एक यहां पर बटन दिखाए गया, प्रिंट वाले बटन से आप दबाके उसका ECG यहां से print out होके निकलाता है, simple सा machine है कुछ करना नहीं है, इसमे यह दूसरी चारी क्लिपिंग्स है, यह क्लिप्स हैं जिससे leads लगाई जाती है हाथ और पैरों में, यह चार होती है, अब इसको पहचानना कैसे है कि कौन सा हाथ में लगा जाएगा, कौन सा पैर में लगा जाएगा, तो size से depend करता है, यह बड़ी है size में, यह छोटी है size मे बड़ी पैर में लगाई जाएगी, छोटी वाली हाथ में लगाई जाएगी, यह जली है, यूजली मशीन के साथ में आपको सिफ एक जली मिलेगी, यहां पे तो मैंने कई सारी यूज़ कर रखी हैं, यह यूज़ वादी रखी हुई है, यह आपका roll साथ में मिलेगा, सबसे important हो, इसमें सबसे पहले आप क्या करते हैं, पेशन को आप लिटानिक वाद में वो अलग से वीडियो बनाना पड़ेगा पूरा उसका ECG करते हुए, इसमें यह दो जो डार्क कलर की हैं, यह दो एक रेड और जलो कलर की हैं, जो डार्क कलर की हैं, इस पे एक पे लगेगी, एफ वाली लेफ्ट में लगेगी, और यह जो आपके रेड और यलो कलर की हैं, तो रेड वाली आपकी हाथ पे लगेगी, राइट साइड में, दिखे इस पे आर लिखा हुआ है, और जो यलो वाली है, उस पे एल लिखा हुआ है, यह आपकी लेफ्ट साइड आ 5-6 इसमें sequence से रखी हुई है, अब इसको fix करने के लिए क्या करते हैं, इसके साथ में एक box आपको और मिलेगा इस machine में, इसमें 6 जो pre-corridial leads होती हैं, वो इसी के तुर fix होती हैं, पर vacuum effect इसको दबा के हलका सा छोड़ देते हैं, जैरी लगा के तो यह चिपक जाती हैं, इसको इसमें fix करने के लिए simple सा इसमें यह बना हुआ है, इसको ऐसे डाल देते हैं, fix हो जाती है, और chest पे lead लगा के और इसको ऐसे दबा के, ऐसे छोड़ दे, दिखिए चिपक गए, इसी तरीके से उसको chest पे भी चिपकानी होती है, तो simple सी machine होती ही, बाकी और बहुत कुछ पूरा और हाथ वाली भी लगानी है, तो ऐसे लगा देते हैं, तो machine में आपका कुछ नहीं है, simple सी चीज आपकी जो main machine है, machine को on करने के लिए, जब आप पूरा patient को लिटा के और पूरा उस पे precordial leads लगा लेते हैं, लिम leads लगा लेते हैं, उसके बाद में हम machine को on करते हैं, on monitor है, जैसे आप ICU में monitoring करते हैं patient की, उसी तरीकी से just ये विल्कुल monitor करेगा आपको, आपके patient को, और अगर आप print नहीं लेना चाहते हैं, या आपके पास role खतम हो गया है, और आपको urgently patient का ECG देखना है, तो इसमें display होता रहेगा, ECG के लिए बाकी next video upload कर दिया जाएगा,